अगर आपका भाई प्रधान मंत्री होता तो तो क्या आप पतंग बेच रहे होते हैं। बंदा पॉलिटिक्स में जाएं तो परिवार में दूर दूर तक सारे के सारे पैसों के धेर में खिलते हैं। तबी आज हमारे पास हैं एक ऐसे नीता जो देश की सियासत की सबसे उची कुर्सी पर बैठे हैं। तेकिन उनका परिवार कैसी आम जिन्दगी जी रहा है। नरेंद्र बोधी के बड़े भाई सोम भाई मोधी खुद तो मानते हैं कि वो नरेंद्र बोधी के भाई हैं। पर उन्हें पता है कि प्रधान मंत्री के लिए सिर्फ सवा सो करोड देश पासियों में से एक हैं। छोटे भाई पंकज भाई गुजरात सरकार के माहिती विभाग में साधारन सी नौकरी करते हैं। दूसरे बड़े भाई अमरुद भाई एक प्राइवेट कमपनी में फिटर के तौर पर रिटायर हुए हैं। आज भी उनके परिवार में से किसी ने एरोप्लेन अंदर से नहीं देखा। मोधी जी के दूसरे छोटे भाई प्रहलाद मोधी एक फेर प्राइस शॉप चलाते हैं। उनकी 95 साल की माता जी थे। माता जी नोडबंदी के बाद पैसे निकालने के लिए खुद लाइन में फड़ी दिखी थी। अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजाना करने के लिए बे अडोस पडोस के घरों में बरतन साप करना, पानी भरना, मदूरी करना, आप कल्पना कर सकते हैं कि माने कितना कश्ट होथा है। नरेद्र मोदी के चचेरे भाई, अशुक भाई, आट बाई, चार फीट के किराय के दुकान में पतंग, पटाके और नाश्टे बिचते हैं। बड़े चचेरे भाई, भरत भाई, एक पेट्रोल पंपर अटेंडेंट हैं। और उनकी पत्नी रमीला बहन, बड़नगर के अपने छोटे सी घर में ही खाने का सामान बिचती है। मेरे देश वासियों, मेरे गर, परिवार, सब कुछ देश के लिए छोड़ा है। तीसरे चचेरे भाई, चंडर कांथ, एक गौशाला में बतोर हेलपर काम करते हैं। चोथे चचेरे भाई, अर्विन भाई, एक स्क्राप डीलर हैं। जबकि पांचने चचेरे भाई, भोगी लाल ग्रॉसरी शॉप चलाते हैं। चाशा कांती लाल और जहनती लाल, रिटायर टीचर्स हैं। जहनती लाल की बेटी, लीना की शादी, एक बस कंड़क्टर से हुई है। मतलब की देश के प्रदान मंत्री का जीजा, एक बस कंड़क्टर है। परिवार को मोदी जी पर बड़ा गर्व महसूस होता है, लेकिन उन्होंने इस बाद का कभी गलत इस्तेमाल नहीं किया। अब जरा सोचिए, दूसरी दरफ है यूपी के मुलाइम सिंग यादव और अखिलेश यादव परिवार, जो सत्ता की खींचतान में अपने स्टेट, अपने लोग, अपनी जिम्मेदारियां और अपना होश तक भूल चुके हैं। गांधी परिवार, जिसने अपने परिवार वाद से कितना बड़ा पॉलिटिकल इंपायर खड़ा किया। जवाब साफ है, ये 25-50 लोग नहीं, बल्कि सवा सो करोड भारतिय ही उनका परिवार है। जरा सोची